सल्मान की एक्स गर्ल्फरेंड सोमी अली भी हुई है यौन उत्पिरन का शिकार आप सोमी अली को तो जानते ही होंगे सोमी अली सल्मान खान की गर्ल्फरेंड रही है उन्होंने सल्मान को आठ सालों तक डेट किया सोमी शुरू से ही सलमान की दीवानी रही उन्होंने बॉलिवोड में आने का मन अपने क्रश सलमान को पाने के लिए बनाया था पाकिस्तानी गर्ल्स सोमी ने बाद में बॉलिवोड फिल्मों में करियर ही नहीं बनाया बलगी सलमान को पूरे आठ सालों तक डेट किया और इस दोरान वे उनके बेहत करीब मानी जाती रही सलमान और सोमी का सन 2000 में बेक अप हो गया और बेक अप के तुरंट बाद सोमी भारत छोड़कर फ्लॉरिडा में बस गई सलमान के प्रमुक हिरोईनों में से एक रही सोमी को सलमान के साथ रिलेशनशिप में रहने के दौरान सलमान के गुस्से का भी सामना करना पड़ा था मीडिया के मताबिक सुनने को मिला था कि जब सोमी सल्मान को डेट कर रही थी तो सल्मान ने कोल्डरिंग की बोतल सोमी के सिर पर फोर दी थी इस बारे में सफाई देते विए सोमी ने बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था ये सब अफवा ही थी अगर ऐसा हुआ होता तो मेरे सिर से खून बहता और मुझे अस्पताल में भरती होना पड़ता उन्होंने बताया कि सलमान मेरे शराब पीने से खुश नहीं थे क्योंकि मैं शराब पहली बार पी रही थी इसलिए पुंटित होकर उन्होंने पूरी टेबल में शराफ फैला दी सोमी ने एक अंग्रेजी वेबसाइट के साथ इंटरव्यू में बताया कि जब वह मातर पांच साल की थी तब उन्हें यौन उत्पिरन का शिकार बनना पड़ा उन्होंने बताया कि जब मुझे हाई स्कूल और युनिवेसिटी में अपनी बात रखने के लिए मंच पर बुलाया गया तो मैंने यह सब वहां उपस थी ति स्टूडेंट से साजा किया मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मुझे लगता है कि ऐसा करने से दूसरी लड़कियों को अपने उपर हुए अत्याचार के खिलाफ बोलने की हिम्मत मिलेगी